नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. आखिरकार हमारी भविष्यवाणी एक बार फिर से सच साबित हुई। असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर हमला किया गया और हमने आपको पहले एक और वीडियो में बताया था कि कहीं ना कहीं ये धर्म संसद के जरिए जो गंदगी फैलाई जा रही है, एक विचारधारा के जरिए जो लगातार गंदगी परोसी जा रही है, कहीं ना कहीं ये उसकी उपज हो सकती है। और अब एक बड़ा खुलासा हुआ है, ओवैसी साहब के ऊपर गोली चलाने वाला BJP का हिंदू कार्यकर्ता निकला है। ये हम नहीं कह रहे हैं, उसका नाम है, हम किसी के धर्म के साथ अटैच नहीं कर रहे हैं, उसका नाम है ये। ये आप खबर देखिए, भारत समाचार की खबर है। ओवैसी के काफिले पर फायरिंग का मामला, BJP कार्यकर्ता सचिन हिंदू ने चलाई गोली। और इसकी पूरी फेसबुक की प्रोफाइल आपके सामने रखेंगे। यहां पर खुद अपना नाम सचिन हिंदू बता रहा था। सचिन हिंदू ने गोली चलाई, नोएडा के बादलपुर का रहने वाला है कार्यकर्ता सचिन हिंदू। सचिन हिंदू की कई नेताओं के साथ में फोटो है, एमएलसी श्रीचंद शर्मा और एमपी सांसद है नरेंद्र मोदी जी के, एमपी है महेश शर्मा, उनके साथ में फोटो है, वो फोटो भी आपको दिखाएंगे। डिप्टी सीएम के साथ में फोटो बताई जा रही है, वो भी आपको दिखाएंगे। CCTV फुटेज के आधार पर सचिन को हिरासत में लिया गया है। तो आखिरकार देखिए किस तरह से जो गंदगी परोसी गई वो धीरे धीरे करके सामने आ रही है। ये बंदूक की तस्वीर आप देखिए, ये बंदूक की तस्वीर है, ये आरोपी के पास से मिली हुई ये पिस्टल है और इसके ऊपर भी आप ये देख रहे हैं कलावा जो है वो बांधा गया है। तो ये जो एक मानसिकता है, जो गोडसे वाली जो मानसिकता है, वो कैसे धीरे धीरे करके लोगों के अंदर घर कर रही है। और आप ये देख रहे हैं बंदूक के ऊपर यहां पर ये कलावा बांधा, मतलब कि पूरी प्लानिंग के तहत अपने आप को पूरी पब्लिसिटी दिलवाने के लिए सारा सब कुछ जो है वो पहले से प्लान किया हुआ था। अब आप देखिए इसमें कुछ खबरें आपको दिखाते हैं कैसे ये सचिन हिंदू जो है वो पकड़ा गया है। दैनिक इसी ने भारत समाचार ने इसको चलाया है। नोएडा के बादलपुर का रहने वाला है, BJP का कार्यकर्ता है, एमएलसी के साथ में इसके फोटो है। ये सारी खबरें जो है वो चलाई गई है। अब आप देखिए इसका जो है फेसबुक पेज, फेसबुक पेज आप देखिए, सचिन हिंदू का देशभक्त ये अपने आप को लिखता है। बताइए कैसे देशभक्त हैं जो देश के ही एक चुने हुए सांसद के ऊपर गोली चलाते हैं, वो कहां के देशभक्त हैं? देशभक्त सचिन हिंदू नेताजी, ये अपनी तरफ से इन्होंने लिखा है। और उसके साथ में इनका दूसरा एक तस्वीर और आप देखिए, देशभक्त सचिन हिंदू प्रिय भाई अभिषेक शर्मा जी को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। तो ये देखिए यहां पर जो है अभिषेक शर्मा है, सांसद प्रतिनिधि हैं गौतम बुद्ध नगर से, महेश शर्मा के, उनको जो है वो हार्दिक शुभकामनाएं दे रहे हैं। ऊपर मोदी, योगी, अमित शाह सबकी फोटो लगी हुई है, महेश शर्मा की भी फोटो लगी हुई है। ये सब चीजें जो है आपके सामने है।
कैसे जो है वो ये लोग जहर परोसने का काम कर रहे हैं और कैसे एक खास समुदाय, एक खास विचारधारा के ज़रिए लगातार जो है लोगों को बांटने की, लोगों के प्रति जो है वो एक नफरत पैदा करने की जो भावना लगातार चलाई जा रही है, ये उसका नतीजा है। असदुद्दीन ओवैसी ने भी इसको लेकर के ट्वीट किया है, गोडसे की नाजायज औलाद को बता दे कि हम इस बुजदिलाना हमले से डरने वाले नहीं हैं। तो ये जो है वो ओवैसी साहब की तरफ़ से पलटवार किया गया है कि गोडसे की जो नाजायज औलादे हैं उनको बता दे कि हम ऐसे हमलों से डरने वाले नहीं हैं। ये जो है गोडसे, ये असदुद्दीन ओवैसी की तरफ़ से जो है कहा गया है। अब इसमें आगे आप देखिए कैसे इस, ये जो अपने आप को जो BJP का कार्यकर्ता बता रहा है सचिन हिंदू, इसकी फ़ोटो आप देखिए ए I am M के जो है कर्नाटक की तरफ़ से ट्विटर हैंडल की तरफ़ से ट्वीट किया गया है और इसमें हरे रंग के कुर्ते में जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है, तिलक लगाए हुए महेश शर्मा के साथ में, सांसद के साथ में, ये इस सचिन हिंदू की तस्वीर जो है वो बताई जा रही है। डेक्कन न्यूज़ ने भी छापा है, इसमें दो तस्वीरें जो है वो सामने आ रही हैं और इस दो, दोनों तस्वीरों में जो है वो आप आरोपी को देख सकते हैं। एक और आप तस्वीर देखिए, इस आरोपी की तस्वीर है, कैसे तलवार लेकर के जो है ये मॉडलिंग करते हुए यहाँ पर फोटो खिंचवा रहा है। माथे पर तिलक है और तलवार लेकर के यहाँ पर जो है वो पूरी तरह से मॉडलिंग की जा रही है। कुछ तस्वीरें और यहाँ पर है वो आपको दिखाते हैं। ए I am I am की टाइगर फोर्स की तरफ़ से जो है ये ट्वीट की गई है और इसमें दो तस्वीरें खास गौर करने लायक हैं। ये तस्वीर आप देखिए जिसमें केशव प्रसाद मौर्य है, डिप्टी सीएम, और उनके साथ में बीच में श्री योगी आदित्यनाथ जी हैं और उनके दूसरी तरफ़ जो है वो डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा है और यहाँ पर जो है वो एक शख्स नजर आ रहा है। हालाँकि कुछ तस्वीरों की पुष्टि होना अभी बाकी है, कुछ तस्वीरों की पुष्टि हो चुकी है। ये दूसरा एक स्क्रीनशॉट आप देखिए, देशभक्त सचिन हिंदू यहाँ पर है और पूर्व मंत्री भारत सरकार डॉक्टर महेश शर्मा जी, सांसद गौतम बुद्ध नगर को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएँ। और सांसद साहब देखिए कैसे गले पर हाथ डाल, यहाँ पर उनके कंधे पर हाथ डाल करके जो है फोटो खिंचवा रहे हैं। तो इसी से समझ समझा जा सकता है कि दोनों के बीच में रिश्ता क्या है और ये रिश्ता किस तरह का है। कुछ तस्वीरें आपको और दिखाते हैं, आप ये दो तस्वीरें और आप देखिए, यहाँ पर डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा के साथ में एक शख्स की और तस्वीरें हैं और एक और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं सत्यपाल मलिक के साथ में, इनके साथ में भी तस्वीरें हैं। तो ये तस्वीरें अपने आप में बहुत कुछ कहती हैं, ये तस्वीरें बताती हैं कि कैसे असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर जो हमला करने वाले लोग हैं उसके पीछे कौन सी विचारधारा काम कर रही थी। अभी तक जो है कई सारी चीज जगह पर यह चल रहा था कि ओवैसी जी ने खुद अपने ऊपर हमला करवाया है, खुद से पब्लिसिटी करवाना चाहते हैं, ये है वो है, तमाम तरह की बातें कही जा रही थी। लेकिन अब तकरीबन तकरीबन ये बात स्पष्ट होती जा रही है कि यहाँ पर जो हमला किया गया वो सचिन हिंदू BJP के कार्यकर्ता की तरफ से किया गया। ये हमला जो है यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब इसमें यह सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या यहां पर बीजेपी ओवैसी के ऊपर हमला करके एक हिंदू मुसलमान का यहां पर जो है वो ध्रुवीकरण करने का प्रयास कर रही है, क्योंकि जितनी ओवैसी जी की यहां पर जो है वो हमले की बात की जाएगी उतना ही जो है वो दूसरी तरफ वहां पर डराया जाएगा। और सोच करके देखिए, अगर यहां पर दूसरी तरफ से जो है यहां पर भी पलटवार होता तो फिर उसको कितना भुनाया जाता। चुनाव के समय पर ऐसी छोटी-छोटी चीजें भी बहुत महत्वपूर्ण रखती है और यहां पर तो गोली चल गई है, गोली चल गई है और वो भी टारगेट करके गोली चली है, कोई हवाई फायर नहीं किया गया, कोई पत्थर नहीं मारा गया है, गोली मारी गई है। तो ये सारी चीज जो है बताने के लिए काफी है कि कैसे जो है वो यहां पर संबंध है। एक के बाद एक फोटो जो है वो सामने आ रहे हैं और ये फोटो अपने आप में बताने के लिए काफी है कि ये सब कुछ जो है वो कैसे हो रहा है। दूसरा जो इसके साथ में आरोपी है, दूसरा आरोपी है शुभम, और शुभम को भी जो है ये आप देखिए भास्कर की खबर है, इसका स्क्रीनशॉट हम आपके सामने रख रहे हैं। देर शाम फरार दूसरे आरोपी, दूसरे पैरे से शुरुआत कर रहे हैं। देर शाम फरार दूसरे आरोपी शुभम को भी पुलिस ने गाजियाबाद जिले के सहानी गेट थाना क्षेत्र से अरेस्ट कर लिया है। कुछ पोस्टर में भाजपा नेताओं के साथ में उसकी फोटो भी दिखी है, जैसे हमने आपको दिखाया है। फेसबुक प्रोफाइल में खुद को देशभक्त सचिन हिंदू बताया है। वहीं एक फोटो में वे हरे कुर्ता पहन करके गौतम बुद्ध नगर के सांसद डॉक्टर महेश शर्मा के साथ में दिख रहे हैं, जो तमाम बातें हमने आपको बताई है। तो अब शायद इस चीज में, इस मुद्दे में कुछ ज्यादा कहने के लिए बचा नहीं है। शीशे की तरह से चीजें साफ हो गई है कि यहां पर कौन था, कौन मारना चाह रहा है, कौन गोली चलाना चाह रहा है, उसके पीछे उसका मकसद क्या है। अब धीरे धीरे चीजें जो है वो छन करके साफ हो रही है। और वो नारा आप याद कर लीजिए, नारा आप याद कर लीजिए अनुराग ठाकुर का, गोली मारो। तो वो नारे का क्या प्रभाव यहां तक पहुंच गया है, तमाम बातें जो है आपके सामने है। तो बहरहाल एक बड़ा जो है सच सामने आया है, बड़ी खबर जो है सामने आई है। इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को पता चले कि ओवैसी साहब के ऊपर जो गोली चलाने वाला शख्स था, आखिरकार वो कौन था, किससे जुड़ा हुआ था, किस पार्टी से उसका संबंध है, वो सब बातें जो है वो लोगों तक पहुंच सके। इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।